जय हिंद दोस्तों, हम लोग पहुंच चुके हैं 2.3 टॉपिक में और टॉपिक है SCO, Shanghai cooperation organisation. तो हम लोग देखते हैं इसमें कैसे कैसे क्या क्या काम होता है, वर्किंग स्ट्रक्चर क्या क्या है और इंडिया को इससे क्या रिलेवेंट है और चैलेंजेस क्या है और फिर way way forward. Okay, so let's start this topic. अभी अभी जो अफगानिस्तान में वार चल रहे हैं, अभी अभी हमने सुना था news में कि प्रेसिडेंट के बगल में मिसाइल छोड़ रहे हैं लोग, तालिबान। तो बहुत ज़्यादा खतरनाक माहौल बन गया है वहाँ पर। तो Shanghai cooperation क्या करता है बेसिकली, इसके मेंबर्स कंट्रीज़ ये हैं: China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, India और पाकिस्तान। बेसिकली ये जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ है और रशिया, चाइना, इंडिया, पाकिस्तान, ये लोग कंट्रीज़ में ये इसका मेंबर्स है, ठीक है। तो बेसिकली उसी एरिया, एरिया के हम लोग लोग हैं, तो इसके बारे में हम लोग अफगानिस्तान के बारे में बात करने पे बात करने के लिए आए थे। और यूएसए जो भी है, यूएसए अफगानिस्तान से विड्रॉ कर रही थी फोर्सेस, इसी कारण से तालिबान अभी उधर मार कर रहा है, ठीक है। इस चीज़ के बारे में जानते हैं क्या चीज़ है। डेफिनेशन बेसिकली हम लोग अगर शुरुआत करना चाहें तो डेफिनेशन से शुरू कर सकते हैं, या फिर कोई अगर या फिर या फिर या फिर यहाँ पर यहाँ पर सिंपल जो अपना मीटिंग हुआ है सिक्सटीन्थ मीटिंग, इससे भी शुरू कर सकते हैं। लेकिन अगर हो सकता है कि अगर आप बाईस में दे रहे हो या तेईस में दे रहे हो तो ये वाला काम नहीं आएगा, तो आपको ये याद कर लीजिएगा, तो कभी भी लिख सकते हैं आपको अगर पता नहीं हो कब मीटिंग हुआ है तो, ठीक है। It is a permanent intergovernmental political economic and military organisation founded in Shanghai in 2001। यहाँ देखिए प्रिकर्सर ग्रुप शंघाई फाइव दिया हुआ है। पहले शंघाई फाइव था, ये 1996 में बना था शायद, शायद मुझे याद नहीं एग्जैक्टली मुझे याद नहीं, 1996 में बना था। और इसमें पांच लोग थे, China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia and Tajikistan. इसमें हम लोग नहीं थे, ठीक है। अभी जो है SCO बना हुआ है, ठीक है। अब देखते हैं SCO का रिलेवेंस क्या है इंडिया के लिए। यहाँ पर देखिए कुछ वर्किंग स्ट्रक्चर दिया हुआ है। यहाँ पर देखिए the heads heads of state council, ये बेसिकली डिसीजन मेकिंग बॉडी है, सुप्रीम डिसीजन मेकिंग बॉडी है। उसके बाद देखिए head of government council discuss the strategy discusses the strategy for multilateral cooperation and priority directions, ठीक है। ये बेसिकली यहाँ पर अच्छे से दिया हुआ नहीं है, मैंने दृष्टि आई में देखा था, उसमें लिखा हुआ था कि अप्रूव्स दी बजट, बजट ये वाला H H H H G C approve करता है, ठीक है। और जो भी मल्टीलेटरल यहाँ यहाँ लिखा हुआ है, गलत नहीं लिखा हुआ, मल्टीलेटरल कोऑपरेशन वगैरह देखता है, ठीक है। टू परमानेंट बॉडीज़ है ये दोनों, एक SCO है सेक्रेटरीट, बेसिकली ये शंघाई में लोकेटेड है और इंफॉर्मेशनल, एनालिटिकल, लीगल, टेक्निकल सपोर्ट देता है SCO को, ये सेक्रेटरीट है बेसिकली, ठीक है। रीजनल एंटी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, ये टेररिस्ट टेररिज्म के खिलाफ जो भी काम करना है ये देखता है ये वाला ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। SCO बिजनेस काउंसिल ये इकोनॉमिक के देखेगा, और ये जो बैंक है इंटर banking इंटर बैंक कंसोर्टियम, ये तो banking सर्विस को देखता है, ठीक है। बेसिकली मैंने देखा था दृष्टि आई में तो एक दो तीन चार पाँच ही थे वहाँ पर, ये वाले नहीं थे। तो क्योंकि स्ट्रक्चर याद करना ज़रूरी है, क्योंकि एक बार स्ट्रक्चर का स्ट्रक्चर के ऊपर क्वेश्चन पूछ चुका है UPSC, ठीक है, याद करना ज़रूरी है उसको। रिलेवेंस फॉर SCO, Relevance of the SCO for India, relevance for the SCO, global influence of SCO. जिस तरीके से हम लोग जानते हैं कि चाइना, रशिया, इंडिया, पाकिस्तान चारों न्यूक्लियर पावर है और चारों, अ, इसका मेंबर है, तो काफ़ी पावरफुल हो, हो जाती है ऑर्गेनाइजेशन। और चाइना और रशिया जो परमानेंट मेंबर है यूएनएससी के, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के, ये भी इसके मेंबर्स हैं, तो काफ़ी पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन है ये। नाटो हम लोग जानते हैं, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, इसके अंडर में शायद 28 या 29 कंट्रीज़ है, वेस्टर्न कंट्रीज़, इसके अंडर में यूएसए भी है। तो, अ, इसी टाइप का on the similar lines this is also an organisation which is very powerful, ठीक है। और कंट्रोलिंग रीजनल टेररिज्म, ठीक है, क्योंकि हम लोग जानते हैं इस एरिया में टेररिज्म बहुत ज़्यादा है, तो उसको कंट्रोल करने के लिए भी ये ज़रूरी है। देखिए शंघाई 5 के बारे में दिया हुआ था कुछ यहाँ पर, अ, यहाँ ईयर नहीं दिया हुआ है, शायद 1996 था ये, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। चाइना पाकिस्तान यहाँ पर दिया हुआ था, कौन कौन मेंबर कंट्रीज है। इसका जो वर्किंग लैंग्वेज था रशियन मैंडरिन था, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि, अ, ये वैनिश हो चुका है, उसके इसको, इसको हटा करके SCO को स्टेबलाइज किया गया था, ठीक है। कंट्रोलिंग टेररिज्म, ठीक है। उसके बाद participant in political dynamics of Afghanistan. अभी जान रहे हैं कि अफगानिस्तान में बहुत बवाल चल रहा है, तो वहाँ के पॉलिटिकल डायमेंशंस को, पॉलिटिकल डायनामिक्स को कंट्रोल करने के लिए भी ज-, बहुत ज़रूरी है ये मीटिंग। और ये ऑर्गेनाइजेशन बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है क्योंकि ऑलरेडी यूएस, यूएस विड्रॉ कर चुका है, तो हमारा जो SCO है इसका रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना तालिबान तो बर्बाद कर देगा वहाँ पर। बहुत गंदे गंदे news आ रहे थे, मुझे समझ नहीं आ रहा क्या हो रहा है भाई, वहाँ के लोग कैसे रहते होंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर देखिए तो 2009 में, अ, जो SCO है वहाँ पर अफगानिस्तान में काम करना बंद कर दिया था, लेकिन 2017 में इन्होंने काम करना शुरू कर दिया है, ठीक है। अब यूएसए चली गई है तो हम लोग को ज़्यादा अच्छा रोल प्ले करना पड़ेगा, ठीक है। पॉलिटिकल, क्योंकि, अ, जो पाकिस्तान है मुस्लिम कंट्रीज है और सेंट्रल एशियन कंट्रीज जो भी मेंबर कंट्रीज है इसके मोस्टली मुस्लिम है, ठीक है। चाइना और रशिया को छोड़ के मुस्लिम, मुस्लिम मुस्लिम है, तो पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा कंट्रोल है। और हमें अगर वहाँ पर कंट्रोल करना है, अगर पॉलिटिकल कंट्रोल करना है, दोस्ती बनाना है, तो हमें, अ, SCO का मेंबर बन करके उनसे दोस्ती करना पड़ेगा, ठीक है। ये एक पॉइंट है। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक मैंने पॉइंट डाला था, देखिए ताजिकिस्तान, ठीक है, पामिर माउंटेन, यहाँ पर मैंने आर छोड़ दिया है, सॉरी। तो पामिर माउंटेन जो है, अ, चाइना ले लिया था ताजिकिस्तान से 2011 में। क्यों लिया था? डेट ट्रैप डिप्लोमेसी, उसको भी उस-, उसी तरीके से कुछ फंसाया था और डेट ट्रैप डिप्लोमेसी करके फंसा लिया था उसको, ठीक है। उसी तरीके से चाइना पाकिस्तान का ग्वाद-, ग्वादर पोर्ट ले लिया है, अफगानिस्तान में काम कर रहा है, तो बहुत सारे काम कर रहा है वहाँ पर। तो चाइना को कैटर करने के लिए भी हम लोग को SCO में, हाँ, SCO में मिल करके उनसे दोस्ती करना पड़ेगा और उनको जो भी इन-, इंफ्रास्ट्रक्चर नीड्स है वो देना पड़ेगा, ठीक है। ये पॉलिटिकल चीज़ें हो गई। अ, इकोनॉमिक एडवांटेज क्या है? इकोनॉमिक, क्योंकि जो स-, जो सेंट्रल, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ है उनके पास coal, iron, energy, uranium, gold बहुत सारे हैं, ठीक है, तो हम लोग उसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं, ठीक है। पुश टू रीजनल कनेक्टिविटी, ठीक है, हम लोगों को करना क्या है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि जो हम लोग का, हम लोग का एक कॉरिडोर है ना, जो हम लोग चाबहार पोर्ट से अफगानिस्तान तक को जोड़ रहे थे, ठीक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर कुछ एक प्रोजेक्ट्स है जो काफ़ी पहले, अ, बात हुआ है, लेकिन अभी तक फाइनलाइज नहीं हुआ क्योंकि पाकिस्तान उसको ब्लॉक करके रखा हुआ। तो तापी, तापी जो है तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया पाइपलाइन, ठीक है, समझ रहे हो, पाइपलाइन जो है पाकिस्तान से पास होकर इंडिया आएगा, तो कितना मतलब सोच ही नहीं, नहीं पाते हैं पाकिस्तान से कुछ इंडिया आएगा, ऑलरेडी सब कुछ ब्लॉक किया हुआ है और पाइपलाइन बिछाएंगे हम पाकिस्तान से इंडिया के लिए, तो काफ़ी, अ, मतलब सोच ही नहीं सकते कि ऐसा कुछ हो सकता है। पाकिस्तान और इंडिया का दोस्ती, पता नहीं, मुझे तो समझ में नहीं आता। लेकिन अगर ऐसे पाइपलाइन बिछ जाएंगे तो हम लोग का जो पैसा है, जो शिप से हम लोग लेकर के आते हैं ईरान वगैरह से तेल, बहुत सारा तेल शिप का, शिप का जो कॉस्ट है वो बच जाएगा, तो बहुत प्रॉफिटेबल चीज़ होगा। लेकिन पाकिस्तान से इंडिया का रिश्ता कभी ठीक होने वाला है नहीं, मतलब हमें तो पॉजिटिव रहना है, मतलब कह सकते हैं कि अगर दोस्ती अच्छा हो गया, अगर हम लोग SCO में पकड़ बना लिए तो ये सारे पाइपलाइन को पास करवाने में पाकिस्तान पे प्रेशर बना सकते हैं हम लोग, ठीक है, पास करवा सकते हैं और ये हमारा फ़ायदा हो सकता है, ठीक है। ये एक पॉइंट था, यही था। इकोनॉमिक, पॉलिटिकल हो गया, टेररिज्म हो गया, और क्या था यार, अ, अफगानिस्तान वाला हो गया। देखिए आपको कॉमन पॉइंट्स डालने पड़ेंगे, ठीक है। जैसे इस तरीके से हम लोग सोसाइटी में फ्रेमवर्क बनाते हैं ना स्पेशल करके, S for society, P for polity, E for economic, और क्या था S P C, C for cultural, उसके बाद आई फॉर इंटरनेशनल, फिर ई फॉर इन्वायरमेंट और फिर एल फॉर लीगल। तो इस तरीके का जो फ्रेमवर्क बनाते हैं हम लोग, जिस तरीके से हम लोग को आंसर करने में बहुत ईजी हो जाता है, पॉइंट्स एकदम फ्लो करते हैं, उसी तरीके से हम लोगों को इस वाले सेक्टर में, इस वाले सेक्टर में भी हम लोग को ऐसे इंटरनेशनल सेक्टर में या फिर इकोनॉमिक के सेक्टर में हम लोग को एक फ्रेमवर्क बनाना पड़ेगा ताकि पॉइंट्स एकदम फ्लो हो। इस तरीके से आप कुछ कुछ डाल सकते हैं, जैसे सिक्योरिटी एक पॉइंट डाल सकते हैं, एनर्जी एक पॉइंट डाल सकते हैं, ट्रेड एक पॉइंट डाल सकते हैं, जियोपॉलिटिकल एक पॉइंट डाल सकते हैं। तो डेफिनेटली अगर आप फ्रेमवर्क बना लोगे तो आपको आंसर राइटिंग करने में बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा, ठीक है। आप ये ज़रूर करना। आप अगर दस पंद्रह आर्टिकल्स पढ़ लीजिएगा ना इंटर-, इंटरनेशनल रिलेशंस के ऊपर, उसके बाद आपको कॉमन पॉइंट्स मिल जाएंगे कि हाँ भाई सिक्योरिटी के ऊपर सारे ने डाला है, इकोनॉमी के ऊपर सारे के पॉइंट्स है, ओके ओके पॉलिटिकल के ऊपर सारे के पॉइंट्स है। इस तरीके से हम लोग एक बेसिक फ्रेमवर्क बना सकते हैं और उसको फॉलो करेंगे तो बहुत ईजिली हम सारे आंसर्स कर पाएंगे, टेंशन नहीं होगा, ठीक है। अ, अब लोग आते हैं चैलेंजेस क्या है। डोमिनेंस ऑफ चाइना हमने बात किया, जो मोंटेनेग्रो था, मोंटेनेग्रो था, सॉरी वो क्या बोल रहे हैं, ताजिकिस्तान दो हज़ार ग्यारह में जिन्होंने पामीर माउंटेन दे दिया था ए-, चाइना को, तो हम लोग चाइना का डोमिनेंस को कम करने, कम कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए एग्जांपल दिया हुआ है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो हमारा पीओके से पास होता है, तो बहुत बुरी बात है। तो ये चैलेंजेस है, चाइना का डोमिनेंस को कम करना है, हम लोग कैटर करना है, ठीक है। क्वाड में भी, क्वाड में भी हम लोग का मेन मोटिव है कि चाइना का डो-, डोमिनेंस को कम करना है, हमारा जो ओशियन है उसमें। रशिया पाकिस्तान चाइना एक्सिस, ठीक है, क्योंकि देखिए, अ, हमारा एक, एक पुराना रिश्ता रहा है रशिया के साथ। रशिया हमारे, हमारे अभी हम लोग पिछले वाले टॉपिक में कर रहे थे तो देखे थे कि नाइनटीन से रशिया ने हमें न्यूक्लियर वेपन बनाने, सॉरी न्यूक्लियर प्रोग्राम में मदद किया है और अभी अभी कुंडाकुलम में उन्होंने न्यूक्लियर प्रोजेक्ट बना रहे हैं रशिया रशिया वाले हम लोग के लिए। तो रशिया का साथ हमारा पुराना दोस्ती है, लेकिन यूएसए के साथ हमारा बहुत दोस्ती गहरा हो चुका है और रशिया यूएसए का बिल्कुल भी नहीं बनता है। तो अगर वार वगैरह होगा तो हमें तो एक साइड लेना पड़ेगा, या तो रशिया का या तो यूएसए का। तो यूएसए के साथ ज़्यादा गहरा दोस्ती है हमारा, लेकिन रशिया के साथ पुराना दोस्ती है हमारा, ठीक है। तो ये बहुत ही डिफ़िकल्ट सा सिचुएशन आ सकता है, तो इसको इसको टैकल करना है हमें, क्योंकि रशिया जो है चाइना के साथ बहुत क्लोज़ है और चाइना जो है पाकिस्तान के साथ बहुत क्लोज़ है। तो अगर अगर इंडिया और पाकिस्तान का वार होता है तो ये बहुत ही डिफ़िकल्ट है सोचना कि रशिया हमारे साथ होगा, क्योंकि पहले हमेशा रशिया के साथ, रशिया हमारे साथ रहा है। एक बार जब हम लोग पाकिस्तान के साथ लड़ाई किए थे तो यूएसए हमारे खिलाफ था, लेकिन रशिया हमारे साथ था, ठीक है। तो ये बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन आ सकता है। लैक ऑफ कनेक्टिविटी, क्योंकि देखिए इंडिया से जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज है उसका कनेक्टिविटी बहुत कम है, ठीक है। चाइना से सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ का जो ट्रेड है फिफ्टी बिलियन डॉलर्स का है और हमारा जो है टू बिलियन डॉलर का है, तो बहुत ह्यूज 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 गैप है। उस गैप को मेंटेन करना पड़ेगा, अच्छे से दोस्ती करना पड़ेगा, इसीलिए हमारे लिए आ, ये SCO बहुत इंपॉर्टेंट है और उसको टैकल करना बहुत ज़रूरी है। अगर चाइना को हम लोग को कैटर करना है, चाइना को कंट्रोल करना है, तो ये जो ये जो गैप है ना, इसको रिड्यूस करना पड़ेगा। तो ये बहुत बड़ा गैप है। ओके, अब वे हेड क्या है, बेसिकली हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि जो भी हमारा इशू है उसको उल्टा करके वे हेड में लिखना है, लेकिन अगर उल्टा करेंगे उसके बाद अगर कोई एग्जांपल डाल दे तब तो और, और भी मज़ा आ जाएगा, ठीक है। ऐसे देख लीजिए यहाँ पर India should retain its independent voice against China dominance, ठीक है, यह करना है हमको। एंटी वेस्ट पोस्चर जो है इसका, आ, इस SCO का, क्योंकि चाइना भी है, रशिया रशिया भी है, ये लोग एंटी वेस्ट है, यूएसए के खिलाफ रहते हैं, ठीक है। तो हम और हम लोग यूएसए के साथ हैं, ठीक है, प्रो वेस्ट है, तो बहुत ज़रूरी है इसको बैलेंस करके रखना, ठीक है। वे वे फॉरवर्ड में कंक्लूजन में जनरली बैलेंस्ड अप्रोच रखते हैं हम लोग, बैलेंस चीज़ें लिखना होता है हमें, ठीक है। India's cultural and historical connect, जो भी मुगल्स वगैरह आए थे उधर से ही आए थे, तो हम लोग एक तरीके से कनेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज है कि आप लोग देखिए हमारा जो है पुराना रिश्ता है, हम लोग साथ में रहेंगे, मिलजुल के रहेंगे, ठीक है। India should mobilise opinion for projects unblocked by Pakistan, sorry blocked by Pakistan. यहाँ पर देखिए जो प्रोजेक्ट्स हमने देखा था तापी और आईपीआई, ये सारे को हम लोग हम लोग खुलवा सकते हैं पाकिस्तान पे प्रेशर डलवा के, ठीक है। De de radicalisation of youth in Central Asia, क्योंकि देखिए मुस्लिम कंट्रीज है वहाँ पर उसामा बिन लादेन भी उधर ही से उधर से ही था, तो डी रेडिकलाइजेशन करना पड़ेगा Central Asian country Central Asian countries के यूथ्स को, ठीक है, कि बहक ना जाए वो लोग। अश्गाबात एग्रीमेंट, ये बेसिकली एक कनेक्टिविटी एग्रीमेंट है, मतलब रोड वगैरह बनाने के लिए, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ को जोड़ने के लिए रशिया वगैरह से। तो ये और ये भी है नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर जो हमने बनाया था, मतलब हमारा एक, जब हम लोग स्यूज कैनाल वाला टॉपिक कर रहे थे, शायद मई में या अप्रैल में कर रहे होंगे, मुझे याद नहीं एग्जैक्टली। स्यूज कैनाल वाला टॉपिक में देखा था कि इंडिया जो है ना I N S T C वाला रूट को सजेस्ट किया था कि ये वाला कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। ये क्या होता है, ये अब, अब अपना ईरान से होते हुए, अफगानिस्तान से होते हुए, अब सॉरी अफगानिस्तान से नहीं, क्या बोलते हैं इसको यार, कैस्पियन सी तो सी से होते हुए रशिया तक जाता है, ठीक है। तो ये कर सकते हैं अपन, तो ये सब लिख सकते हैं और भी बहुत कुछ लिख सकते हैं। इसके ऊपर मैं आंसर लिखूंगा, बहुत मज़ा आने वाला है मुझे इसके ऊपर आंसर लिखने में, और मैं बहुत सारे चीज़ों को इसको इंटीग्रेट करने वाला हूँ, ठीक है। और मैं आंसर्स पोस्ट कर दूंगा, एक बार ये मैगज़ीन ख़त्म हो जाए उसके बाद मैं सारे टॉपिक पर आंसर्स लिखूंगा, जो भी चीज़ें मैं जानता हूँ अच्छे से इसको इंटीग्रेट करके, और मैं अपने टेलीग्राम चैनल में डाल दूंगा। तो आप भी लिखो और हम दोनों एक दूसरे का आंसर्स कंपेयर करेंगे, रिव्यू करेंगे, क्या गलती आपने की, क्या गलती मैंने की, और इम्प्रूव कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। इसका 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 पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल में डाल दूँगा, आप उसको ज्वाइन कर लो, हो जाएगा आपका काम। और मिलेंगे आपसे नेक्स्ट टॉपिक में, इकोनॉमी जीएसटी के ऊपर है टॉपिक ये। So thank you for listening.